परमेशर की बेड़े नाम की मघिमा हूँ, फिर से आने वाला प्रभुई श्मशी के मीठे और पवित्र नाम से सब को जैमसी की, पिछले दिनों में हम निर्गमन की किदाब तेरवे अध्याई से कई बाते मानन किया था, आज से हम चवदा अध्याई में प्रवेश करेंगे, निर्गमन की किदाब चवदा अध्याई, एक बहुमूली अध्याई है, परमेशर का बचन में आईसी एक बहुमूली अध्याई, कितना थाकत परमेशर का चमतकार को हम देख सकता है, क्रोसिंग ओफ दे रड़ सी लाल समुद्र पार करना बहुत बहुत मुश्किल की काम है परंदो परमेश्चुर ने वो काम किया है नहीं तो हम देख सकता ही कि I am your defender मैं तुमारे लिए जगडा करने वाला हूँ मैं तुमको संबालने वाला हूँ मैं तुमको आगे चलाने वाला हूँ तुमको समर्श्टन करने वाला मैं ही हूँ I see एक बात हम इस अधियाए में देख सकता है इस सद्याई को मेंली हम दो भाग में विभाजित कर सकता है एक से लेकर चौदा पद तक हम देख सकता है कि दे परस्यूट ओफ फरोस आर्मी फरोक का सेना इसराइली लोगों के पीछे चल रहा है उसी बात को हम देख सकता है उसी को अपना कबजे में वापस करने के लिए और पंद्रा से लेकर 31 पद तक गौड लीड्स इसराइल एक्रोस दा रड्सी परमेश्वर ने इसराइली लोगों को कैसे लाल समुदर के अंदर से आगे लेके जा रहा है आगे उसी को महारगन देशन करता है बहुत बड़ा एक चमतकार का एक अच्चंबित बाते हम इदर देख सकता है हम यह पड़े गतो इसी से बहुत सार पार्ट परमेश्वर हमको सिकाता है कैसे यहूदी लोगों को लाल समुदर से पार करवा दिया है उसी कि द्वारा परमेश्वर ने बहुत द्वारा बाते हमको सिकाता है God's Miracle of Deliverance at the Red Sea परमेश्चुर का बहुत बड़ा चमतकार इस अध्याए में हम देख सकता है कि कैसी लाल समुदर को दो भाग में डिवाइड करके इसराइली लोगों को आगे लेके जा रहा है ये नर्गवन की किदाब 14 अध्याए हम देखे गए तो जहूदी लोगों को परमेश्चुर ने रड़ सी लाल समुदर कैसे लेके गया है इस बात को हम देख सकता है और इबरानियों में इसको क्रियाट याम सुफ उसका मदलब ये है कि क्रोसिंग ओफ दा सी ओफ रीड्स रीड का एक समुदर है उसी को कैसे क्रोस कर रहा है इस बात को हम इदर देख सकता है लाल समुदर को पार करने वाला ये बहुत बड़ा परमेश्चुर की काम की बहुत बड़ा एक विवरन हम परमेश्चुर का वजन में देख सकता है ये गाने के द्वारा तोरा में भी और वजन संगित में भी भार बार इस बात को हम देख सकता है की कैसे परमेश्चुर ने इसराइली लोगों को यहूदी लोगों को लाल समुदर पार करते हुए कनान की और लेके जाने के लिए शत्रूं से बचाकर फरो से बचाकर कैसे आगे लेके जा रहा है उसका एक बहुत बड़ा विवरण उनका शत्रूं फरो के साथ परमेश्चुर ने क्या काम किया है उसी का एक विवरण हम देख सकता है बहुत बड़ा एक परमेश्चुर का हाथ इदर हम देख सकता है यह मुस्लीन लोग भी इसी को विश्वास करता है परन्दू आजकल हम देख सकता है कि निर्गमन की किदाव में लिखा हुआ चीज़ों को बहुत गलत तरीके से उसी के उसी का सिंसियारिटी को उसी का सच्चाई के विरुत में आर्कियोलजिस्ट पुराना वस्तों की भारे में जांच करने वाला लोग उसी के सत्य संददा को सत्य को ओपर वो शंगा करवाने के लिए कोशिश करता है हम जानता ही कि दुनिया में कितना शासन करने वाला है यह साब परमेश्वर के वाइदे के विरुत में और परमेश्वर के वजन के विरुत में लोगों के खरुदियों में शंगा डालने के लिए और डाउट डालने के लिए काम करता है पर दुक हम देख सकता है कि God never wastes a miracle परमेश्वर ने कभी भी एक अजंबा का काम एक मिराकल एक अलपुद काम कभी भी वो पालतु नहीं करेगा कुछ काम के लिए परमेश्वर करता है इधर भी परमेश्वर ने बहुत बड़ा एक उदेश्व के साथ ये बड़ा काम परमेश्वर ने किया है क्योंगी परमेश्वर के ऊपर परमेश्वर का शक्ति के ऊपर परमेश्वर का परमाधिकार के ऊपर ये लोग विश्वास करे ये परमेशुर चाहता है, में ही बहुत बड़ा परमेशुरें वो समझाने के लिए उनका यात्रा चालू किया है, उसी टाइम परमेशुर ने बहुत बड़ा एक चमतकार के दौरा इन लोगों को लाल समुदर पार करवा के लेके जा रहा है, उसी का विवरन इदर हम देख स सकता है, ये लाल समुदर को दो भाग में विवा ज़िद करने के लिए परमेशुर का ताकत को इदर दर्शाता है, यदि परमेशुर ने ये बहुत बड़ा एक काम किया है तो आगे वाला, दिनों में आने वाला ये खहसाब कारिये, परमेशुर के सामने बहुत चोटा है, परमेशर उसको सब्भा लेंगे उसको आगे लेकर चले जाएंगे कोई शत्र उनके उपर कब जाना करेंगे परमेशर साब कुछ देखने वाला है पर यह बाईयों बहुतनों हम जानता है कि इस्राइलियं की लोग यहूदी लोग जब मिस्र चोड़कर वाव बाबिल कनान की और जा रहा गाता उनके पीछे फरो का साइन है बहुत बड़ा भेल पीछे है दोनों साइड में बहुत सारा पखाड है चड़नी सकता है आगे लाल समद्र है उसने सोचा यह अभी मृत्यू है यह दी आगे जाएगा तो लाल समद्र में डूपके बर जाएगा पीछे अर यह सेना नहें उन लोग को मार डालेगी इसलिए उसने जाद हो तो परमेश्वर से प्रार्थन कियो परमेश्वर बछा ओ कभी भी ऐस सह धिमाक में नहीं आया इनका ये लाल सबुद फार होकर लोग जाएगे उनके लिए वो प्रारतना भी नहीं किया वगा परंदो परमेश्वर ने वो प्रारतना को बिनाव उसने प्रारतना नहीं किया गा तो भी वो उन्दी का मन में आया भी नहीं है आईसी बात परमेश्वर ने कर दिया है इसलिए एफ़ेशियों की किदाब तीन अद्याई बीसुए पद में हम देख सकता ही कि हम सोचने से भी और हम मांगने से भी परे परमेश्युर हमारा उत्तर देने वाला है परमेश्युर हमारा प्रारतना को सुनने वाला है बहुत बड़ा चमतकार करने वाला परमेशुर को हम इधर देख सकता है जब हम एशिया की किदाब चाली सदिया उसका बारवे पद में हम देख सकता है कि किसने महाज सागर को चुलू से मापा और किसके चित से आकाश को नापा हुआ है किसने पृत्वी और मिटी को नपूवे में भरा और पहाडों को तराजू में और पहाड़ी उम को काढ़ी में तोला है देख परमेशुर का शक्ती कितना बेड़ा शक्तिबान, शक्तिबान परमेश्वर है सर्वशक्तिमान परमेश्वर बोलता है उसको सर्वशक्तिमान परमेश्वर है वो परमेश्वर का शक्ति वो यात्रा करने से पहले परमेश्वर ने उसको दिखाया है कितना एक बहुत बड़ी बात इदर हम देख सकता है परमेश्वर का वो शक्ति परमेश्वर का वो पाव और परमेश्वर का शक्ति उसको दिखाया है इसलिए हम देख सकता है कि प्रभू यूश्य मशी का जनव होनेक से कई साल पहले हिशेया ने उनको बोल रहा है वो एक वीडिये करने वाला बहुत बड़ा चमतकार करने वाला परमेश्वर है वो एक ताकत वाला प्रभू है यह प्रभू के उपर बरोसा रखते हुए हमारे जीवन में कुछ भी तकलिफ हरेशा नहीं आता है साब परमेश्वर उसको सुल्यूशन देने वाला उसको वो निप्ठाने वाला परमेश्वर है उसी के उपर बरोसा रखते हुए हमारे जीवन बिदाने के लिए परमेश्वर इस वाजन के द्वारा हम को सकाई देखरे उसके बेड़े नाम की महीमा हो